स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में ऐसे टाइप क्वेश्चन और एग्ज़ाम आपका पीछा नहीं छोड़ते। इसमें बेस्ट कैसे किया जा सकता है उसके लिए काफ़ी प्रिंसिपल हैं। एक मेन प्रिंसिपल इस वीडियो में, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल इस वीडियो में शेयर करूंगा। अगर आपकी स्पीड कोई है, आपका कंटेंट कितना भी है, आपको ये प्रिंसिपल हर हालत में अप्लाई करना होगा ताकि जितनी भी आपके पास नॉलेज या कंटेंट है उसमें मैक्सिमम गेन किया जा सके। तो ये कहाँ पर अप्लाई होगा ये जानना ज़रूरी है। सोशल साइंसेज या ह्यूमैनिटीज़ लैंग्वेजेस जितनी भी है जिसमें ऐसे टाइप क्वेश्चन है, इवन साइंस कॉमर्स उसमें भी अप्लाई है, लेकिन social science और लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा, जैसे anthropology है, sociology है, psychology, economics, political science, history, geography, communication studies, linguistic, education, social work, gender studies, environmental science, public health, economic geography, philosophy है, ऐसे जितने भी सब्जेक्ट हैं उनमें ये फार्मूला अप्लाई होगा अगर आपका एग्ज़ाम क्या है ऐसे टाइप क्वेश्चन डिमांड करता है। ये बात डिफरेंट है कि कुछ में ये क्वेश्चन सिर्फ लॉन्ग आंसर ही होते हैं, सिर्फ लॉन्ग आंसर, और किस में किसी में लॉन्ग और शॉर्ट भी होते हैं। अब न्यू education पॉलिसी ने जैसे बोल दिया है कि ऑब्जेक्टिव टाइप भी ऐड किए जाएंगे। तो ये वीडियो मेन फोकस करेगा कि लॉन्ग टाइप आंसर या ऐसे टाइप क्वेश्चन जो है उसका आपने उत्तर के लिए कौन सा नुक्ता अप्लाई करना है। तो कई बार पैटर्न में ये होता है कि लॉन्ग और शॉर्ट दोनों हैं, तो ये नुक्ता कैसे अप्लाई होगा। तो अगर अकेला लॉन्ग जो क्वेश्चन है तो ये नुक्ता कैसे अप्लाई होगा, और ये भी मैटर करेगा। आपको ये देखना होगा कि नंबर ऑफ क्वेश्चन आपके कितने हैं। हो सकता है कि किसी के पेपर में तीन घंटे में पाँच क्वेश्चन करने हैं, किसी ने सात करने हैं, किसी ने छः करने हैं, फिर भी ये फार्मूला अप्लाई होगा। नंबर ऑफ पेजेस कितने आपको दिए जाते हैं यूनिवर्सिटी कॉलेज या बोर्ड जो है नॉर्मली थर्टी पेजेस या थर्टी टू भी हैं, यहाँ एग्जांपल लेके चलेंगे थर्टी पेजेस की कि थर्टी पेज आपको मिलते हैं। अगर ज़्यादा मिलते हैं तो आप एवरेज निकाल लोगे, जो मैं फार्मूला बताऊंगा। The most important and difference is के ये वीडियो क्यों है कि आपकी स्पीड के मुताबिक, इंडिविजुअल डिफरेंस के मुताबिक आपका सोल्यूशन मिलेगा। तो इसके लिए आगे चल के मैं एग्जाम्पल देता हूँ। नॉलेज ऑफ कंटेंट ये भी वेरी करेगी, कोई एक महीना पढ़ा है, कोई छः महीने पढ़ा है, तो कोई छः दिन पढ़ा है, है ना, कितनी नॉलेज है। कई बार पढ़ा है लेकिन वो क्वेश्चन ऑड आ गया तो उसका आंसर देना ही मेरे मैं किसी कंट्रोलर एग्जामिनर के पीए के पास बैठा था, तो मैंने उनसे एक क्वेश्चन किया कि सर मतलब कि बच्चे को कौन सा नुक्ता ऐसा बताएँ कि वो अच्छे मार्क्स या पास या जितना पढ़ा है उससे ज़्यादा कर सके। तो उन्होंने कहा कि हर हालत में क्वेश्चन आता है नहीं आता है लिख के आओ। अगर लिख के नहीं आया तो पेपर चेकर कुछ नहीं कर सकता। अगर लिखा है, पार्शली ठीक लिखा है, तो प्रोबेबिलिटी है कि आपके मार्क्स इंक्रीज हो जाएंगे या फेल से पास हो जाओगे। तो नॉलेज ऑफ कंटेंट वेरी करेगी और क्वेश्चन कितना डिफ़िकल्ट है नहीं डिफ़िकल्ट वो भी वेरी करेगा। नुक्ता क्या है ये देख लें, जो प्रिंसिपल क्या है वो देख लें कि बैलेंस रखना है, balance among all questions and answer. वो बैलेंस क्या है वो भी बता देते हैं। That is length of each essay type question should be equal. This is the central idea of this video के जितने भी क्वेश्चन है उसका आंसर है उसकी पेज की लेंथ इक्वल, परफेक्टली इक्वल होनी चाहिए। एरर क्या करते हैं, देखिए मेरे पास तो इतना ज़्यादा एक्सपीरियंस है कि या किसी और टीचर के भी पास है, तो मतलब कितने पेपर हम चेक कर चुके हैं, तो उन पेपर्स में हम क्या देखते हैं ये मैं बताने लगा हूँ कि एरर हम क्या करते हैं, उसी एरर को बस रिमूव करना है। यहाँ मुझे अपने एक टीचर की बात याद आ रही है जिन्होंने वो रिटायर होने लगे थे, T R Shingari, doctor T R Shingari DAV college Jalandhar से रिटायर हुए, तो उन्होंने अपने रिटायरमेंट पर एक लेक्चर दिया और ये कहा कि मेरा 38 ईयर का एक्सपीरियंस है और 38 ईयर में मेरी लाइफ में सिर्फ एक स्टूडेंट ऐसा आया है जिसका पहला क्वेश्चन भी ऐसे छः पेज का होता था, दूसरा क्वेश्चन भी छः पेज का होता था, तीसरा क्वेश्चन भी छः पेज का होता था, चौथा क्वेश्चन भी छः पेज का होता था, पांचवा क्वेश्चन भी छः पेज का होता था। तो देखिए 38 साल में एक योद्धा ऐसा आया जिसने इक्वालिटी के प्रिंसिपल को लगातार अप्लाई किया। तो ये लेकिन हम क्या करते हैं, मैं वाइट कलर करके वही बताने लगा हूँ। इधर बता दूँ कि यहाँ पर मैंने ये कट लगाया, एक दो तीन चार पाँच छः, ओके, ये सात और यहाँ आठ भी रख लेते हैं। ये क्या है, पेजेस, आपने आपको जो पेजेस मिले हैं, ओके, आ, ये एक लिख दिया और ये लिख दिया मैंने पाँच छः सात आठ, और इस तरफ क्वेश्चन क्यू बड़ा कर दिया और एक first question, second question, third question, fourth question, fifth question. मान के चल रहे हैं कि आपका जो पेपर है उसमें ऐसे टाइप क्वेश्चन पांच करने हैं, है ना। कोई भी सब्जेक्ट कोई भी है, कोई लेना देना नहीं है, सब्जेक्ट कोई भी है, प्रिंसिपल अप्लाई होगा।
तो उनको एक शख्स मिला जो जो इतना बैलेंस था कि उसके पहला क्वेश्चन का आंसर की लेंथ भी छः पेज, दूसरे के भी, तीसरे के भी, चौथे के भी, पांचवे की। अच्छा ये ही नहीं, उसके कहते कि पहले क्वेश्चन में भी उसके तेरह मार्क्स होते थे, दूसरे में भी तेरह होते थे, चौथे में भी तेरह होते थे, बीस क्वेश्चन में से, और पाँचवें में भी तेरह होते थे, छवें में भी तेरह होते थे। तो कमाल की बात ये नहीं है, ये इतने, इतना उस स्टूडेंट को क्यों याद किया गया, क्योंकि उसके फर्स्ट पेपर में भी 65 होते थे, सेकंड पेपर में भी 65 होते थे, थर्ड पेपर में भी 65 होते थे, फोर्थ पेपर में भी 60, सभी पेपर में 60, उसकी एवरेज जो थी वो 65 ही होती थी। ये परफेक्टली आप को एग्जांपल दी गई है, इसका मतलब ये नहीं है कहीं ये साढ़े बारह या साढ़े तेरह भी हो सकते हैं, लेकिन वो तेरह के इर्द गिर्द, यहाँ साढ़े चौंसठ और पैंसठ के करीब, मतलब एवरेज उनकी यही होती थी। तो ये प्रिंसिपल अप्लाई करना है कि हमने हर हालत में अपने क्वेश्चन के आंसर की लेंथ इक्वल रखनी है। हम क्या करते हैं अब ये बताने लगा हूँ, कलर चेंज करके रेड लाइन ये वाला चलो कर लेते हैं। हम क्या करते हैं कि जब फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं तो आप कहते हो कि yes I know, yes I know, मुझे पता है, मैं जानता हूँ, मुझे पता है, अरे भाई हो गया यार, ख़त्म हो गया, बस करो बस करो बस करो बस करो, हो गया, मुझे पता है। आप क्या करते हो, जितनी रिक्वायरमेंट होती है उससे ज़्यादा पेज पहले क्वेश्चन के फिल कर देते हो। अगर ऐसा नहीं होता तो दूसरा फैक्टर मैं यहाँ टाइम लिखूंगा, यहाँ पर टाइम। अगर ऐसा नहीं है तो बैलेंस के लिए जहाँ तो वैसे तो परफेक्ट मेथड ये है कि आपके पेज की लेंथ ही बराबर होनी चाहिए, उसको बराबर करने के लिए टाइम मैनेजमेंट दूसरा प्रिंसिपल अप्लाई होगा। टाइम मैनेजमेंट में क्या होगा कि आपको क्या इक्वल देना होगा टाइम सभी को, ऐसा नहीं होगा। तो क्या होता है कि जितना भी टाइम एक को बनता है, मान लीजिए ये तीन घंटे हैं, 180 मिनट बने, 180 मिनट में पाँच क्वेश्चन करने हैं, लगभग ये थर्टी सिक्स मिनट एक क्वेश्चन को आए, तो क्या thirty six, thirty six, thirty six, thirty six, thirty six ऐसे करने हैं? नहीं, कभी नहीं, क्योंकि शुरू में आप क्वेश्चन पेपर पढ़ते हो, पाँच मिनट तीन मिनट उसमें लग जाते हैं, कोई डिफ़िकल्ट है टेंशन हो जाती है। शुरू में मसल जो हैं आपके हाथ के नहीं चल रहे, अभी ठंड है, है ना, तो ये पहला क्वेश्चन टाइम ज़्यादा ही लेता है। दैट इज़, अगर आप उसकी लेंथ भी बढ़ा देते हो, आपने अपने बाकी क्वेश्चन का नुकसान कैसे किया अभी पता चल जाएगा। अब दूसरा क्वेश्चन आ गया आपका, उसको भी आप क्या कर रहे हो कि यस मैं ये पाँच हो गया, ये छः हो गया, शायद थोड़ा सा आगे या इससे भी बढ़ जाते हो। अब आपको लगता है कि टाइम तो बहुत हो चुका है, कई बार तो पहले को आप एक वन आवर लगा देते हो ना, तो सॉरी हाँ लग जाता है कईयों का, आ, नहीं तो 50 मिनट लगा देते हो, है ना, आ, तो फिर भी 36 मिनट बन रहे थे, आपने ज़्यादा टाइम लगा दिया। यहाँ पर आपने थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लिया, यहाँ पर आप संभलते हो, आप आते हो कि नहीं यार मैंने तो सोचा था बैलेंस रखना, ये छः पे आ गया। आ, अब आपके पास टाइम नहीं बचा, अब क्या करोगे, अब आपको आ, अगले क्वेश्चन का कत्ल करना पड़ेगा, उसके पेज एक कम कर दिए, पाँच पेज हो गए, और लास्ट वाला यार मेरा लास्ट क्वेश्चन रह गया, यही कहते हैं हम। अब देखिए ये ग्राफ कैसे बन रहा है, ये ग्राफ ऐसे बन रहा है, परफेक्टली ऐसे नहीं बनेगा तो ये ज़रूर होगा कि ये ज़रूरत से ज़्यादा टाइम, ज़रूरत से ज़्यादा टाइम पहले क्वेश्चन को दिया गया और लास्ट दो को ज़रूरत से कम टाइम दिया गया। अब प्रिंसिपल ये क्या कहता है कि अगर इसके जो एवरेज बनती है, मान लीजिए आप 30 पेज फिल करने की जो है स्पीड रखते हैं, यहाँ नेक्स्ट फैक्टर क्या है, स्पीड भी है। अगर स्पीड आपकी इतनी है तो यहाँ पर आपकी जो लाइन बनेगी खिंचेगी यहाँ से बनेगी, ये वाली लाइन यहाँ से है ना, आ, ये। अब ये जो पोर्शन आप नहीं कर सके, कलर बता रेड करके बताऊंगा, ये जो पोर्शन आप नहीं कर सके अटेम्प्ट है ना, ये इसका एक पेज रह गया और लास्ट के दो या तीन पेज रह गए, छोटा हो गया। और दूसरी तरफ वही टाइम जब पेज आपने दो पेज यहाँ अधिक दिए थे, एक पेज यहाँ अधिक दिया था, इसको कट करके कुछ नहीं करना, यहाँ इस टाइम या पेज को बढ़ा देना है तो आपका बैलेंस हो जाएगा। इसमें चाह के भी इस, इस जो बड़े हुए पार्ट के हैं एग्जामिनर कोई उतने ज़्यादा मार्क्स नहीं देगा। मान लीजिए वो आपको तेरह दे रहा है, ये दो पेज अधिक भरे हों तो आपको चौदह या साढ़े चौदह तो देगा, लेकिन यहाँ पर लास्ट क्वेश्चन जो छः पेज का करना था आपने तीन या चार पेज का किया है और वो बीस मार्क्स का मान लीजिए है, तो वो यहाँ तक मान लीजिए तेरह उसने पेपर जो मार्क्स देने थे, तो यहाँ पर वो आपको पाँच या छः ही देगा। तो कटे ज़्यादा, यहाँ मिले कम, ये बात हंड्रेड परसेंट लागू होती है। दैट इज़ वाई आपको हर हालत में बैलेंस बना के रखना होगा। मीन आपका जो जिसकी एग्जांपल टी आर शिंगारी सर ने दी थी उनके मुताबिक पहला क्वेश्चन की लेंथ जितनी है दूसरी, तीसरे, चौथे, पांचवे की उतनी ही होगी। हाँ, अगर आपकी स्पीड कम है, मान लीजिए आप पच्चीस, छब्बीस या सताईस या थर्टी से कम जो पेज हैं फिल कर लेते हैं तो आपने एवरेज फिक्स कर लेनी है कि मैं तो साढ़े पाँच पेज मेरी एवरेज बनती है कि मैं साढ़े पाँच हर क्वेश्चन को टाइम दूँ या साढ़े पाँच पेज जितनी लेंथ रखूँ जिसकी उससे भी कम है वो पाँच रखे, जिसकी उससे भी कम है वो साढ़े चार रखे। ये नहीं है कि पहले वो छः के करके लास्ट के वो एक एक पेज के करे, ऐसा नहीं। तो जितनी भी आपकी स्पीड है स्पीड कैसे बढ़ानी है ये मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो ये बैलेंस हर हालत में आपने टाइम सॉरी स्पीड के मुताबिक करना है। टाइम मैनेजमेंट कैसे करनी है ये बता देता हूँ। अगर 36 पे जो मिनट है यहाँ पर लगे लगने हैं एवरेज 36 36 36, तो इसको आप 36 नहीं लगभग 40 दे दोगे, दो चार पाँच मिनट और स्पीड के है ना, 40 42 41 यहाँ तक दे दोगे, इससे अधिक नहीं। 41 42 जो लिमिट आपने पहले पाँच मिनट अधिक दिए हैं उसके बाद हर हालत में आपको स्टॉप करना ही होगा। बेशक आपने छः पेज सोचे थे लेकिन रह ये साढ़े पाँच हुए हैं तो आपको कत्ल करना होगा, स्टॉप करना होगा, बस यहीं तक। तो नेक्स्ट आप यहाँ यहाँ पर आप 36 है तो 38 दे दीजिए, यहाँ तक आपके 8 मिनट ज़्यादा कंज्यूम हो गए। अब यहाँ पर आप 100% 36 ही दोगे तो स्टॉप कर दोगे, जब भी उसका टाइम हो गया स्टॉप कर दोगे। एक नुक्ता ये है। दूसरा मतलब एक टाइम पर चलना है, दूसरा पेज के मुताबिक चलना है। थर्टी सिक्स हो गए, यहाँ पर आप थर्टी सिक्स नहीं दोगे, थर्टी सिक्स से थोड़ा कम थर्टी फोर दोगे, और लास्ट वाला क्वेश्चन जो थर्टी मिनट में ही आप कंप्लीट कर लोगे, क्योंकि आप की प्रेशर इतना है, स्पीड इतनी है, फ्लो बन गया है, तो ये ऐसे आप थोड़ा आगे पीछे कर सकते हो। यहाँ फोर्टी टू रखा है, आप देखिए कि आप फोर्टी तक कर सकते हो, तो यहाँ थर्टी टू इसको दे सकते हो। आ, तो ये बैलेंस आप बना सकते हो जो उसने बनाया था। इससे आपके कम से कम दो परसेंट तीन परसेंट परसेंट बोल रहा हूँ ये मैं, चार परसेंट तक मार्क्स बढ़ जाएंगे। हाँ, ये नुक्ता वहाँ अप्लाई करना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो सकता है जहाँ पर आपको पहले क्वेश्चन का आंसर पता है, दूसरे का पता है, तीसरे का, ये दोनों का पता ही कुछ नहीं है। वहाँ पर जो पहले मैं बता के आया हूँ, एक जिस शख्स से बात हुई थी वो उन्होंने कहा कि आंसर देना ही देना है, पर यहाँ लेंथ आपकी कम होनी नहीं चाहिए, इतनी ज़्यादा कम नहीं होनी चाहिए कि इनसे बहुत डिफरेंस हो जाए। आधा पेज है, थोड़ी बहुत है तो चल जाएगी, अदरवाइज़ आपको इतना लिखना है लिखना है, वो कैसे होता है वो किसी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो यहाँ तक हमने ये लर्न किया कि हमें हर हालत में बैलेंस बना के रखना है। बैलेंस बनाने का मतलब है कि हमारे पेज की लेंथ, आंसर की हर क्वेश्चन के आंसर की लेंथ इक्वल होनी चाहिए। आ, आ, वो किससे हो सकती है? दो फैक्टर उसको करते हैं इन्फ्लुएंस। एक तो टाइम है, आपको टाइम सभी को तीन घंटे मिलना है, उसको मैनेज करना है। मैनेज करने के लिए पहले क्वेश्चन को ज़्यादा टाइम नहीं देना, बेशक उसका कत्ल करना पड़े, आधा पेज का कर देना है आपने। नेक्स्ट आपकी स्पीड है, स्पीड अगर कम है तो आपकी एवरेज जो लेंथ है वो कम हो जाएगी, लेकिन सभी की लेंथ इक्वल होगी, जो प्रिंसिपल है वही रहेगा। तो इसके लिए मेन प्रिंसिपल जो है कि self control the most important. कत्ल के आप अपने आप को रोक नहीं पाते, जब नॉलेज का फ्लो आता है तो उसको रोकना है। बस घड़ी ने कह दिया, मेरे टाइम ने, मेरी प्लानिंग ने कह दिया, तो वहाँ पर स्टॉप कर देना है। छोड़ना कई बार बहुत बड़ा इलाज होता है। Thank you. Doctor Tirath Singh, learn to actualize.